Jhalana में एक जिप्सी संचालक पर कार्रवाई संभव है। प्रतिबंधित जिप्सी संचालक नहीं आ रहा हरकतों से बाज। पिछले दिनों इस जिप्सी संचालक के Jhalana प्रवेश पर लगा था 6 महीने का प्रतिबंध। आज फिर दो विदेशी पर्यटकों से अवैध वसूली की शिकायत मिली है। दो विदेशी पर्यटकों से 2290 रुपए की जगह 4000 रुपए लिए। सफारी से बाहर आने पर 2000 रुपए की और मांग की। विदेशी पर्यटक ने सुमित, अमित और शंभू की लिखित में शिकायत की। मामले में रेंजर जोगेंद्र सिंह शेखावत और रेंज अधिकारी जनेश्वर चौधरी को शिकायत मिली। शिकायत पर कठोर कार्रवाई कर सकता है वन विभाग। पिछले वर्ष भी इस जिप्सी संचालक की विदेशी पर्यटकों से अवैध वसूली की शिकायत मिली थी। हालांकि विदेशी पर्यटकों द्वारा एफआईआर ना कराने से बच गया था ये कार्रवाई से, लेकिन इसके बाद वन कर्मियों से बदसलूकी मामले में 6 महीने का प्रतिबंध लग गया और बावजूद इसके आज भी विदेशी पर्यटकों से ठगी की शिकायत मिली है। और ब्यूरो चीफ निर्मल तिवारी हमारे साथ इस खबर पर जुड़ गए हैं। निर्मल जी, क्या पूरा ये मामला रहा है?
देखिए मेघा, जिस तरह से Jhalana इस समय विश्व पटल पर छा चुका है, क्योंकि पूरी दुनिया में अक्रॉस the globe Jhalana ही ऐसी जगह है जहां पर कि वाइल्ड में आपको लेपर्ड्स दिखाई दे सकते हैं और उनके भी साइटिंग के 90+% चांसेस हैं। ऐसे में देशी विदेशी पर्यटक लगातार Jhalana की तरफ रुख कर रहे हैं। लेकिन बड़ी बात यह है कि Jhalana की छवि को खराब करने का भी साथ ही साथ कुछ वहां के जिप्सी संचालक हैं इस तरह का काम कर रहे हैं। खासकर आज जो घटना हुई उसमें दो विदेशी पर्यटक थे जिनका चूंकि एक तरफ तो सरकार ने फैसला किया विदेशी पर्यटकों का जो किराया था उसको कम किया इस बार, ताकि ज्यादा से ज्यादा विदेशी पर्यटक आकर्षित हों, और उसका खामियाजा ये रहा कि आज सुबह दो विदेशी पर्यटक जब वहां आए तो उनसे 1145 रुपए एक विदेशी पर्यटक का किराया, लेकिन उनसे प्रत्येक से 2000 रुपए वसूले गए, यानी दो विदेशी पर्यटकों से 2290 रुपए की जगह 4000 रुपए वसूले गए। उसके बाद उन्होंने इसकी शिकायत की Jhalana विंडो पर, खासकर वहां पर जो विंडो पे जो अधिकारी बुकिंग विंडो पे उनके साथ बैठ उन्होंने उनकी लिखित में शिकायत की। उसमें पता पड़ा कि सुमित, अमित और एक शंभू नाम के जो तीनों हैं, जिसमें तो एक जिप्सी संचालक है, एक उस जिप्सी का ड्राइवर है और एक जिप्सी संचालक का तमाम काम देखता है। इन तीनों के खिलाफ शिकायत ये कि उन्होंने 2000 उनसे 4000 रुपए लिए 2290 रुपए की जगह, साथ ही साथ बाहर निकलने के बाद उनसे 2000 रुपए और अतिरिक्त की मांग की। उसके बाद मामला जब गरमाया तो विदेशी पर्यटक जो दोनों पर्यटक वो तेज तेज बोलने लगे और उन्होंने काफी इसकी शिकायत जब उसको की तो जोगेंद्र शेखावत जो वहाँ के रेंज अधिकारी सेकंड है और जनेश्वर चौधरी जो रेंज अधिकारी प्रथम है, दोनों को शिकायत की गई। और बड़ी बात यह कि ये जो जिप्सी संचालक है इस पर फिलहाल 6 महीने का Jhalana में पार्क प्रवेश पर प्रतिबंध है, और प्रतिबंध इसलिए है कि इसने वहां के जो Jhalana स्टाफ है उसके साथ बदतमीजी की, बदसलूकी की। उसके अलावा मेक्सिको के दो पर्यटक थे, पिछली बार जो पर्यटक आए थे पिछले साल, उन्होंने भी शिकायत की थी कि उसने ज्यादा वसूली की थी। हालांकि उस मामले में चूंकि विदेशी पर्यटकों ने एफआईआर दर्ज नहीं कराई थी तो उसमें बच गया, लेकिन उससे पहले भी 3 महीने इस जो जिप्सी संचालक है सुमित, इसकी गाड़ी पहले भी प्रतिबंधित रही है।
ठीक है, और इसलिए अब उम्मीद की जा रही है कि अब जो है अब एक बार फिर से कार्रवाई हो सकती है।
जी।
बहुत बहुत शुक्रिया निर्मल जी इस पूरी जानकारी के लिए।